क्या 2023 में crypto market रिकवर करेगा या फिर अभी मार्केट और नीचे गिरेगा? क्या ये सही टाइम है बाय करने का? दोस्तों, ये सवाल अगर आपके मन में भी है तो इस Video को पूरा देखिए। Let's go. तो दोस्तों 2021 crypto market के लिए काफी अच्छा था। हमने crypto में बुल रैली देखी जिसमें bitcoin 15,000 से 64,000 तक रैली कर गया। वहीं बाकी altcoins जैसे ethereum, Binance coin, ADA, dot ने भी काफी अच्छा परफॉर्म किया। 2022 लेकिन crypto market के लिए अच्छा नहीं रहा और इस साल हमने पूरा crypto market को डिक्लाइन होते देखा। bitcoin 64,000 से गिर के 16,000 तक आ गया एंड ethereum भी 4,000 से गिर के 1,000 तक आ गया और बाकी altcoins भी मोर देन 50% अपनी वैल्यू से गिर गए। तो दोस्तों, इसी के साथ सवाल आता है कि 2023 में अब क्या होने वाला है crypto market में। मुझे लगता है कि 2023 में bitcoin अच्छा परफॉर्म करेगा और मेरा ऐसे कहने के पीछे कुछ reasons हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो इस Video को end तक देखिए। पहला, this may be bottom. कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि शायद ये bitcoin का बॉटम हो सकता है। अगर हम चार्ट्स को देखें तो इसी प्राइस के आसपास bitcoin का ऑल टाइम हाई था लास्ट bull run में, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bitcoin 11,000 तक जा सकता है एंड then stable हो जाएगा एंड then शायद साइडवेज मूवमेंट शो करे और उसके बाद हम इसमें एक रैली देख सकते हैं। अगर ये प्रेडिक्शन सही हुई और एक बार bitcoin ने अपना बॉटम स्टैब्लिश कर लिया तो 2023 में फिर से हम एक नई रैली देख सकते हैं। bitcoin हैल्विंग, हर चार साल में bitcoin एक इवेंट के थ्रू गुजरता है जिसे हम कहते हैं हैल्विंग। हैल्विंग मैं आपको समझाता हूं दोस्तों, इस प्रोसेस में bitcoin माइनर्स जो bitcoin को माइन करते हैं उनको जो रिवॉर्ड दिया जाता है वो हाफ कर दिया जाता है। जैसे मान लो 2022 में bitcoin माइन करने वालों को 10 bitcoin रिवॉर्ड में मिलते थे, तो हाल्विंग के बाद ये कट होकर सिर्फ 5 हो जाएगा और अब माइनर्स को सिर्फ 5 bitcoin मिलेंगे रिवॉर्ड में। लास्ट थिंग हैल्विंग डेटा ये बताता है कि हैल्विंग इवेंट से एक डेढ़ साल पहले bitcoin यूजुअली अपने बॉटम पर आ जाता है और हैल्विंग के बाद bitcoin रैली कर जाता है। अब नेक्स्ट हैल्विंग इवेंट मई 2023 में है, तो मे बी ये bitcoin का बॉटम हो सकता है। थर्ड रीजन जिसकी वजह से मुझे लगता है कि bitcoin अच्छा परफॉर्म करेगा नेक्स्ट ईयर वो है वेब थ्री। दोस्तों, web three is the next big thing. वैसे तो ज्यादातर प्रेडिक्शंस पास्ट डेटा को लेकर किए जाते हैं, पर वेब थ्री एंड डिसेंट्रलाइजेशन जैसे इनोवेशंस को देखकर ऐसा लगता है कि bitcoin और crypto market काफी ज्यादा पॉपुलर हो सकता है और इसकी पॉपुलैरिटी के साथ ही crypto market में हम एक बड़ी रैली भी देख सकते हैं। डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस का स्कोप तो काफी ज्यादा है फ्यूचर में और इसका पोटेंशियल अगर पूरी तरह से एक्सप्लोर किया गया तो हम फाइनेंस सेक्टर में काफी रेवोल्यूशन देख सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो डीफाई कॉइन्स काफी पंप कर सकते हैं और उसके साथ ही bitcoin और ethereum भी रैली शो कर सकते हैं।
चौथा रीजन है दोस्तों मेटावर्स। दोस्तों आज मेटावर्स पे जितना जोर दिया जा रहा है शायद ही पहले कभी किसी टेक पर इतना तेज काम किया गया हो। फेसबुक का अपने आप को रिब्रांड करके मेटा करना ये साफ बताता है कि कंपनीज कितनी ज्यादा सीरियस है नेक्स्ट स्टेप ऑफ टेक्नोलॉजी को लेकर। सिर्फ फेसबुक ही नहीं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल जैसी बड़ी कंपनीज भी मेटावर्स में अपना काम स्टार्ट कर चुकी हैं। आने वाले टाइम पे गेमिंग, मीटिंग्स, शॉपिंग्स और हो सकता है एजुकेशन भी मेटावर्स में होने लग जाएगी। इससे मेटा टोकन्स तो अच्छा परफॉर्म करेंगे ही, साथ ही बाकी crypto market भी पॉजिटिवली अफेक्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थे मेरे रीजंस ये सोचने के कि क्यों bitcoin 2023 में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। अगर आप भी मेरी बात से सहमत हैं और आपको भी लगता है कि bitcoin नेक्स्ट ईयर अच्छा परफॉर्म करेगा तो मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।